Hello everyone, welcome to this video. आज का Market काफ़ी ग्रीन है, मंडे Market ग्रीन Market चल रहा है, लेकिन ये वीडियो मैं इसलिए यहाँ पे बना रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, जिसके कारण ये Market कुछ घंटों में बिल्कुल रेड हो सकता है। तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, bitcoin के पॉसिबल मूव्स हम डिस्कस करने वाले हैं, वर्ल्ड में क्या न्यूज़ है एंड थोड़ा बहुत यूएस Market में क्या चलने वाला है वो भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि वो काफ़ी इन्फ्लुएंस करता है crypto के Market को। तो सबसे पहले bitcoin की साइड ही चलते हैं। तो bitcoin ने इस ट्रायंगल को ब्रेक यहाँ पे किया है ऊपर की साइड, एंड यहाँ पे अच्छा लग रहा है कि मस्त पॉजिटिव मूवमेंट आया है Market में, एंड हमने अपने एक्यूमुलेशन जोन को भी यहाँ पे ब्रेक कर दिया है। तो अब यहाँ पे जो इमीडिएट रेजिस्टेंस रहेगी, लोकल रेजिस्टेंस रहेगी, वो इस एरिया पे आएगी thirty one thousand four hundred dollars पे। उसके आसपास आप अगर आपने एक लोकल लॉन्ग लिया है तो आप उसको वहाँ पे ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। लेकिन bitcoin की मूवमेंट I don't think यहाँ पे इतना फ़र्क पड़ेगा, एंड क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले हम इन्वेस्टिंग डॉट कॉम में जाएंगे एंड देखेंगे कि Market सेंटिमेंट्स क्या है मंडे की ओपनिंग के लिए। तो आप मंडे ओपनिंग का सेंटिमेंट देखोगे तो इतना बेयरिश बहुत कम हमें देखने को मिलता है। रेगुलरली अगर हम देखें तो तीन चार परसेंट का अप एंड डाउन होता है, तो काफ़ी अनडिसाइडेबल रहता है। लेकिन यहाँ पे आप एक्सट्रीमली बेयरिश देख रहे हो, एंड उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। वो ये वाली न्यूज़ है जिसमें Biden ने मंकी पॉक्स, जो कि एक नई बीमारी है, उसके बारे में कहा कि it is something to be concerned about, मतलब कि ये एक और पैंडमिक हो सकती है, ऐसा Biden ने इम्प्लाई किया है। अब वो सच है गलत है उसका फ़र्क हमें नहीं पड़ता है, क्योंकि उसका Market में क्या इफेक्ट है हमें उससे देखना है। एंड Market का इफेक्ट आप देख रहे हो कि सेंटिमेंट यहाँ पे अल्ट्रा बेयरिश हो गए हैं। तो एस एन पी 500 पे यहाँ पे जो ओपनिंग होने वाली है इसके रेड होने के काफ़ी चांसेस यहाँ पे इंक्रीज़ हो जाते हैं, ठीक है। एंड जब भी वो रेड ओपन होता है हमें पता है bitcoin पे क्या हमें देखने को मिलता है, तो beware of that. S and P 500 को हम काफ़ी ट्रैक कर रहे हैं, bitcoin से ज़्यादा इसकी बात करने लग गए हैं आजकल, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रहा है। तो अभी यहाँ पे हमें एक डबल बॉटम देखने को मिल रहा है, ठीक है। डबल बॉटम डाउनवर्ड ट्रेंड में जनरली हमें क्या दिखाता है, ये हमें जनरली दिखाता है कि हम अपसाइड मूवमेंट यहाँ पे लेंगे, ठीक है। एक और चीज़ हम देखेंगे कि एस एन पी 500 जो है इस ट्रेंड लाइन को काफ़ी फॉलो कर रहा है, इसी से बार बार बाउंस बैक ले रहा है जब भी नीचे आ रहा है। एंड अभी थर्टी एट हंड्रेड डॉलर्स का जो एरिया है वो एज अ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट काम कर रहा है, एंड इसको हमें कैप्चर करके रखना है। यहाँ पे मैं एक छोटा सा रिलीफ बाउंस एक्सपेक्ट कर रहा था मंडे से, बट जो ये न्यूज़ आई है इसके कारण मैं थोड़ा सा और बेयरिश हो गया हूँ। तो अगर आपने लॉन्ग पोजिशन अपनी ओपन रखी है तो please have a good stop loss there. Market although long करने लायक लग रहा है, लेकिन I will still ask you guys to be a little bit caution, ठीक है। कॉशन रखने में कोई दिक्कत नहीं होती है। So that was it for the quick update. मैं ट्रैवल कर रहा हूँ तो ज़्यादा अपडेट्स मैं दे नहीं पा रहा हूँ, लेकिन हम ट्राई कर रहे हैं आपके लिए अच्छे से अच्छे अपडेट लाने के लिए एंड इंपॉर्टेंट चीज़ों पे पॉइंट आपको कर दे रहे हैं। अपने डाउट्स आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। You can also check out my technical analysis course जो कि केवल दो दिन के लिए थ्री नाइन्टी नाइन पे अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। Thank you for watching. I will see you in the next video.
Yeah, uh, yeah, no. बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ जैसे।